मुख्यमंत्री बनने के साठ दिन बाद कमलनाथ उनका गृह जिला छिंदवाड़ा छोड़कर पहली बार सरकारी दौरे पर जबलपुर जा रहे हैं, जहां वे 16 फरवरी को कैबिनेट की होने वाली बैठक में भाग लेंगे। प्रदेश के गठन के बाद जबलपुर में यह पहली मंत्रिमंडल की बैठक है। अब तक न सिर्फ राजधानी के बाहर विदेश दौरे पर दिल्ली के अलावा उज्जैन और दतिया सिर्फ दर्शन के लिए ही गए हैं। नाथ कैबिनेट की बैठक के बाद मुख्यमंत्री कमलनाथ हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस संजय सेठ से भी मुलाकात करने जाएंगे। वे इस मंत्रिमंडल की बैठक के जरिए महाकौशल और विंध्य क्षेत्र के लंबित मुद्दों पर मंत्रिमंडल के सदस्यों से चर्चा करेंगे। फिलहाल हाई कोर्ट में राज्य सरकार से दो दशमलव दो पाँच लाख से ज्यादा मामले लंबित हैं। इनका जल्द किस तरह से निराकरण किया जा सके, इसके साथ ही नए कोर्ट खोले जाने और जज की नियुक्ति पर भी चर्चा हो सकती है। शक्ति भवन में होने वाली बैठक की सभी तैयारियों की जिम्मेदारी ऊर्जा मंत्री प्रियव्रत सिंह को सौंपी गई है। कमलनाथ सरकार की राजधानी से बाहर कैबिनेट की यह पहली बैठक राज्यसभा सांसद और कांग्रेस विधि आयोग के राष्ट्रीय अध्यक्ष विवेक तन्खा की पहल से की जा रही है। उनका कहना है कि इस बैठक के जरिए महाकौशल की पहचान को लौटाना चाहते हैं। कैबिनेट में जबलपुर में फुटबॉल के स्पोर्ट्स एकेडमी खोले जाने के प्रस्ताव पर विचार किया जाएगा। इसके साथ ही जयपुर जबलपुर राष्ट्रीय राजमार्ग क्रमांक 12 जो भोपाल से होकर जहां एक और मध्यप्रदेश सरकार शिक्षा के नाम पर पानी की तरह पैसे बहा रही है, लेकिन जमीनी हकीकत कुछ और ही बयां कर रही है। ऐसा ही ताजा मामला सतना जिले के रामनगर तहसील की माध्यमिक शाला हटवा नई बस्ती का है, जहां नन्हे छात्रों की जान की परवाह किए बगैर बेपरवाह जिम्मेदार शिक्षक स्कूल की बिल्डिंग में काम करवा रहे हैं। आपको हैरान और विचलित कर देने वाली तस्वीर मध्यप्रदेश के रामनगर तहसील के हटवा माध्यमिक शाला की है, जहां इन नन्हे मुन्ने मासूमों के हाथों से शिक्षक उनकी जान जोखिम में डालकर विद्यालय की साफ सफाई, पुताई, दीवार की खिलाई करवाकर अपना काम निकलवा रहे हैं। यहां नन्हे मुन्ने छात्र अपनी जान की परवाह किए बिना मजदूरों की तरह दीवार पर चढ़कर काम कर रहे हैं। शिक्षा के मंदिर में इससे बदनुमा तस्वीर और क्या होगी, जहाँ भविष्य तो संवरता नहीं दिख रहा, वहीं अलबत्ता जान जरूर जोखिम में दिख रही है। इस मामले पर जब छात्रों से बात की गई तो छात्रों ने बताया कि विद्यालय के शिक्षकों द्वारा उनसे मजदूरों की तरह काम करवाया जाता है। अगर ऐसा ही चलता रहा तो इन नन्हे मुन्ने छात्रों का भविष्य उजाले से अंधकार की ओर जाते हुए आपके सामने नजर आ रहा है।
कर रहे हो?
सफाई सर।
कौन बोला है?
बड़ा सर।
क्या नाम है सर का?
है?
सेवन
आप पढ़ने आते हो काम करने आते हो?
पढ़ने।
तो काम क्यों कर रहे हो?
नहीं थोड़ा काम था तो थोड़ा काम था तो बोल दीजिए।
है? हाँ। तो पुता।
कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा का उत्तर प्रदेश दौरे का बुधवार को तीसरा दिन है। मंगलवार रात उन्हें राज्य की 41 लोकसभा सीटों की और ज्योतिरादित्य सिंधिया को उनचालीस सीटों की ज़िम्मेदारी सौंपी गई। प्रियंका ने 12 लोकसभा सीटों के बूथ प्रभारियों की देर रात तक बैठक ली, जो बुधवार तड़के तक चली। बैठक से निकलने पर प्रियंका से पति रॉबर्ट वाड्रा से चल रही ईडी की पूछताछ के सवाल पर कहा, ये सब चलता रहेगा, मैं अपना काम कर रही हूँ। प्रियंका ने लोकसभा चुनाव की रणनीति पर कहा, मैं संगठन, इसकी संरचना के बारे में काफ़ी कुछ सीख रही हूँ, देख रही हूँ कि क्या क्या ज़रूरी बदलाव किए जा सकते हैं। मैं कांग्रेस कार्यकर्ताओं का भी फीडबैक ले रही हूँ कि उनके हिसाब से हमें चुनाव में जीत के लिए क्या करना चाहिए। प्रियंका गांधी बुधवार को भी 12 अन्य लोकसभा सीटों के बूथ कार्यकर्ताओं और गुरुवार को दौरे के आखिरी दिन 17 लोकसभा सीट उत्तर प्रदेश में खस्ता हाल हो चुकी कांग्रेस में जान फूकने के लिए पार्टी महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा ने लखनऊ में डेरा जमा दिया है। सक्रिय राजनीति में प्रियंका के कदम रखने के साथ ही माना जा रहा था कि रायबरेली या फिर पूर्वांचल की किसी लोकसभा सीट से चुनावी मैदान में उतर सकती हैं। इतना ही नहीं, नरेंद्र मोदी बनाम प्रियंका के बीच चुनावी मुकाबले की बात की जा रही थी। इन सारे कयासों पर प्रियंका गांधी ने मंगलवार को खुद ही विराम लगा दिया है। वीओ। प्रियंका गांधी ने कहा कि वो लोकसभा चुनाव में नहीं लड़ेंगी और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का मुकाबला उनसे नहीं, बल्कि कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी से है। प्रियंका ने कहा, मैं संगठन को मज़बूत करने का काम करूँगी। इससे साफ़ ज़ाहिर है कि वो फ़िलहाल पार्टी संगठन को मज़बूत करने का काम करेंगी। लेकिन यह बात उन्होंने लखनऊ संसदीय क्षेत्र के लिए बनाई गई दोनों टीमों से ग्वालियर व्यापार मेले में पहली बार smart city development corporation limited द्वारा शहर में क्या क्या विकास कार्य किए जा रहे हैं, इस जानकारी को आम जन तक पहुँचाने के उद्देश्य से शासकीय प्रदर्शनी सेक्टर में प्रदर्शनी लगाई गई है। इस प्रदर्शनी के माध्यम से सैलानियों को स्मार्ट सिटी द्वारा कराए जा रहे विकास कार्यों की जानकारी मिल रही है तो वहीं लाइव डेमो के द्वारा विकास कार्यों को समझने और जानने का मौका भी मिल रहा है। प्रदर्शनी में लाइव डेमो के माध्यम से पब्लिक बाइक शेयरिंग सहित स्मार्ट क्लासेस जैसे विकास कार्यों को आमजन देख और समझ रहे हैं। प्रदर्शनी में एक सेल्फी पॉइंट भी बनाया गया है, जो युवाओं की पहली पसंद है। इस सेल्फी पॉइंट पर सैलानी विभिन्न सामाजिक विषयों पर अपनी बात रखते हुए सेल्फी ले रहे हैं। प्रदर्शनी के माध्यम से स्वच्छता अभियान सहित आमजन को सामाजिक कार्यों में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेने के लिए भी प्रोत्साहित किया जा रहा है।
अपने स्कूल के पूर्व छात्र रहे विधानसभा अध्यक्ष एनपी प्रजापति, कैबिनेट मंत्री प्रियव्रत सिंह, सचिन यादव और सुरेंद्र सिंह बघेल की इस उपलब्धि पर दिल्ली कॉलेज स्कूल प्रबंधन एक बड़े आयोजन की तैयारी कर रहा है। आयोजन में इन ओल्ड दिल्लीयंस को एक साथ आमंत्रित कर सम्मानित किया जाएगा। इनके साथ वह पाँच विधायक भी सम्मानित होंगे जो हाल के चुनाव में कांग्रेस और भाजपा से जीतकर विधानसभा पहुँचे हैं। यह अनूठी उपलब्धि स्कूल के लिहाज से भी बड़ी है, क्योंकि ऐसा गौरव बहुत कम स्कूलों को मिला है कि वहाँ पढ़े छात्र एक साथ किसी सरकार में महत्वपूर्ण ओहदों पर पहुँचे हों। दिल्ली कॉलेज गवर्निंग बोर्ड के चेयरमैन नरेंद्र सिंह के मुताबिक कार्यक्रम की रूपरेखा तैयार कर रहे हैं। मंत्रियों व विधायकों से तारीख तय होते ही आयोजन करेंगे। स्कूल में इन चार नेताओं के अलावा विधायक लक्ष्मण सिंह, नागेंद्र सिंह, ब्रजेंद्र प्रताप सिंह और सुदेश राय भी पढ़ चुके हैं। इससे पहले स्कूल के छात्र रहे दिग्विजय सिंह उन्नीस में मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री बने थे, पर एक साथ विधानसभा में नौ विधायक बनने का मौका पहली बार ही आया है। लोकसभा चुनाव से पहले एक बार फिर राफेल पर रण तेज होता जा रहा है। बुधवार को संसद के बजट सत्र का आखिरी दिन है। ऐसे में विपक्ष के उठ रहे सवालों के बीच मोदी सरकार आज लोकसभा में राफेल विमान सौदे पर कैग रिपोर्ट को लोकसभा में पेश कर सकती है। कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी शुरुआत से ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर आरोप लगा रहे हैं कि उन्होंने इस डील में चोरी की है, जबकि बीजेपी और केंद्र सरकार इस डील को पाक साफ बताने में जुटी हुई है। अब आज आ रही कैग रिपोर्ट पर सभी की नजरें हैं। इस मामले पर कांग्रेस ने संसद के स्थगन प्रस्ताव दिया है। इतना ही नहीं, आज राज्यसभा में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी राष्ट्रपति की अभिभाषण पर धन्यवाद प्रस्ताव के दौरान बोल सकते हैं और सरकार भी कई बिलों को पेश कर सकती है। गौरतलब है कि राफेल विमान सौदे में कथित घोटाले को लेकर विपक्ष मोदी सरकार पर हमलावर है। कांग्रेस समेत अन्य पार्टियों के द्वारा इस डील पर कैग रिपोर्ट सदन में पेश करने की मांग की। पिछले कुछ हफ्तों से telecom regulatory authority of India को अपने नए डीटीएच नियम को लेकर काफी शिकायतें मिल रही थी। इस नियम को इस साल एक फरवरी से लागू किया गया है और इसने सारे सब्सक्राइबर्स का ध्यान अपनी ओर खींच लिया है और लोगों ने ट्वीट कर पहले से ज्यादा टीवी बिल आने की शिकायत की है। साथ ही कुछ लोगों ने ये भी कहा है कि उन्हें ऑपरेटर्स से बेहतर सर्विस नहीं मिल पा रही है। ट्राई ने नए आदेश जारी किए हैं। रेगुलेटरी बॉडी ने सभी केबल और डीटीएच ऑपरेटर्स को कहा कि नए नियमों को बेहद आसानी से लागू किया जाए। ट्राई ने कहा कि जिन सब्सक्राइबर्स ने अभी तक नए नियमों में शिफ्ट नहीं किया है, उनके लिए बेस्ट प्लान पेश करें। बेस्ट फिट प्लान का मतलब ये है कि ग्राहकों का बिल पहले की ही तरह आए और नए नियमों में शिफ्ट भी कर सकें। ये नए प्लान 31 मार्च 2019 तक खुद ही लागू हो जाएगा, जो कि बढ़ाई गई डेडलाइन है। ट्राई ने कहा है कि बेस्ट फिट प्लान ग्राहक उपयोग और उसकी भाषा के आधार पर तय की जाए। इस बेस्ट फिट प्लान में सारे कैटेगरी के चैनल शामिल हों। डीपीओस ये सुनिश्चित करें कि ग्राहकों के हर महीने का बिल बेस्ट फिट प्लान में पहले की ही तरह रहे। इसका मतलब ये है कि सारे केबल और डीटीएच ऑपरेटर्स को कहा गया है कि ग्राहकों का बिल भी ज़्यादा ना आए और उन्हें उनकी पसंद के सारे चैनल्स देखने को मिले।